हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और फिट फाट होंगे। Welcome back to my YouTube channel and welcome back to another video. आज की जो वीडियो है उसमें हम बात करने वाले हैं Adapco के बारे में। अडेपलीन इसका फॉर्मूला है, ये रेटिनॉल की एक टाइप है। इसके रिजल्ट, साइड इफ़ेक्ट और इसको यूज़ कैसे करना है, आलमोस्ट सारा कुछ जो है ना वो स्किन ए क्रीम से मिलता जुलता है। मेरे पास है Adapco gel, ये आपको जेल में भी मिल जाएगी और अगर आप इसमें क्रीम लेना चाहते हैं तो वो भी फार्मेसी पे आराम से मिल जाती है। Adapco gel वाटर बेस्ड है और Adapco cream ऑयल बेस्ड है। जिसको अपनी स्किन के अकॉर्डिंग जो चीज़ अच्छी और सूटेबल लगती है वो ले सकता है। वैसे जेल फॉर्म में जो है वो ऑयली स्किन वालों के लिए है और ऑयल बेस्ड यानी कि क्रीम जो है वो ड्राई स्किन वालों के लिए है। लेकिन सिर्फ स्किन टाइप को देखते हुए आपने परचेज़ नहीं करनी। सपोज़ अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आपको जेल परचेज़ कर लेते हैं लेकिन वो सूट नहीं करती, तो इसका ये मतलब नहीं है कि क्रीम भी आपको सूट नहीं करेगी। ऑयली स्किन है लेकिन हो सकता है कि क्रीम आपको सूट कर जाए, तो इसलिए आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी चीज़ ले सकते हैं जो स्किन पे सूट करेगी वो बेस्ट है। इसलिए जेल और क्रीम के चक्कर में पड़ने की ज़रूरत नहीं है और ना ही कंफ्यूज होने की कि दोनों का काम क्या है। दोनों का काम तो सेम ही है, दोनों ही आपकी स्किन को ड्राई कर सकती हैं, तो मॉइस्चराइज़र मस्ट है इसके साथ। अपने पास एक अच्छा और थिक मॉइस्चराइज़र ज़रूर रखिएगा। वैसे भी वेदर काफ़ी चेंज हो गया है और विंटर सीज़न भी है तो स्किन वैसे ही ड्राई होने लग जाती है। यहाँ पे इसकी जो है प्राइस मेंशन है और टू नाइन्टी रुपीज़ इसकी प्राइस है, एक्सपायरी भी साथ ही मेंशन है। Adapco लेबॉरेटरीज जो है ना उसकी ये प्रोडक्ट है। Adapco लैब की और भी बहुत सी फेमस प्रोडक्ट हैं जिसमें hydroquinone plus, D plus cream जो कि फेस के ऊपर थिक हेयर्स आ जाते हैं, अनवांटेड हेयर आ जाते हैं, उनको कम करने के लिए होती है। इसके अलावा स्किन ए क्रीम का तो सभी को पता होगा, ये भी इसी कंपनी की ही है। बताने का मकसद ये है कि ये एक रिलायबल कंपनी है, ये आपको 15 ग्राम में भी मिल जाएगी और अगर आप 30 ग्राम में लेना चाहते हैं तो भी आपको 30 ग्राम में मिल जाएगी, लेकिन प्राइस का डिफरेंस होगा। रेटिनॉइड्स में सबसे ज़्यादा सेफ है 0.1% और ये बहुत ही कम परसेंटेज है, बिगनर्स के लिए बेस्ट है। जिनको स्किन ए क्रीम सूट नहीं की या रिजल्ट की बजाय साइड इफ़ेक्ट मिले हैं तो Adapco gel या Adapco cream जो है ना वो यूज़ कर सकते हैं। स्किन ए क्रीम जिनको नहीं सूट करी उनके लिए है Adapco gel या Adapco cream, क्योंकि इसकी परसेंटेज जो है ना ये कम है। जो प्रेग्नेंट वुमेन है ना वो इसको यूज़ नहीं कर सकती, वो अवॉइड करें इस चीज़ को। आपकी एज अगर कम है लेकिन स्किन मेच्योर हो रही है, acne है, melasma, pigmentation, fine lines, wrinkles जैसे इश्यूज़ हैं तो आप इसको यूज़ करें। अगर आपको इसमें से कोई भी इशू नहीं है तो आपको यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है।
मैं यूज़ करती हूँ फाइन लाइन्स के लिए और मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। मैंने डायरेक्ट जो है ना वो स्किन ए क्रीम से स्टार्ट किया था, जो कि हाई परसेंटेज थी, वो मेरी स्किन के ऊपर सूट कर गई थी, इसलिए मैं Adapco gel की तरफ नहीं आई। लेकिन इसको मैंने यूज़ इसलिए किया कि ताकि उन लोगों को जो मुझे कमेंट करते हैं कि हम यूज़ कर रहे हैं, पर्जिंग ख़त्म नहीं हो रही, एक्नी ख़त्म नहीं हो रही, तो उनके लिए है कि अगर आपको स्किन ए क्रीम से रिजल्ट्स नहीं मिल रहे, एक्नी बढ़ती जा रही है, टाइम पीरियड जो बताया जाता है कि इस टाइम पीरियड में आपको रिजल्ट्स मिलेंगे, उसमें आपको रिजल्ट्स नहीं मिलते, तो आप Adapco gel की तरफ मूव कर सकते हैं, क्योंकि ये कम परसेंटेज है। मे बी आपको स्किन ए क्रीम इसलिए सूट नहीं कर रही क्योंकि वो हाई परसेंटेज में होती है, वो स्टार्ट में स्किन के ऊपर सूट नहीं करती। इसको यूज़ करने का तरीका वही सेम है जैसे कि स्किन ए क्रीम को यूज़ करने का तरीका है। फेस को नाइट में अच्छे से आपने वॉश कर लेना है, उसके बाद एक पी साइज़ अमाउंट जो है ना, इतनी अमाउंट, इससे ज़्यादा आपने नहीं लेनी। अगर आप ज़्यादा यूज़ कर लेते हैं तो भी साइड इफ़ेक्ट मिलते हैं। ज़्यादा अमाउंट में लगा लेने की वजह से भी बहुत से लोगों को रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे, बल्कि साइड इफ़ेक्ट मिलेंगे। सिर्फ पी साइज़ अमाउंट जो है ना वो काफ़ी होती है। इतनी ही अमाउंट को आपने पूरे फेस के ऊपर स्प्रेड करना है और उसके बाद आपने कोई भी अच्छा सा थिक सा मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लेना है। स्टार्टिंग में आपने एक दिन यूज़ किया, दो दिन छोड़ा, फिर चौथे दिन जो है ना आपने फिर इसको अप्लाई कर लेना है, दो दिन का फिर गैप देना है, फिर यूज़ करना है। एक माह तक ऐसे ही यूज़ करें। आपको अगर कोई भी इसके साइड इफ़ेक्ट नहीं मिलते तो आप इसे आहिस्ता आहिस्ता अपने रूटीन में शामिल कर सकते हैं। इसके जो साइड इफ़ेक्ट हैं उनमें यह है कि आपको स्किन बर्न हो सकती है, इसके अलावा छोटे छोटे रेड कलर के दाने बन सकते हैं, स्किन के ऊपर बहुत ज़्यादा इचिंग हो सकती है। इसको यूज़ करते हुए आपने स्किन को डेली चेक भी करना है। मिरर लेके किसी भी रोशनी वाली जगह पे खड़े होके आपने ध्यान से अपने फेस के ऊपर देखना है कि कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं शो हो रहा है, जैसे कि वही मैंने बताया कि छोटे छोटे दाने निकल सकते हैं, फेस बर्न हो सकता है, और इचिंग तो आपको तब होगी जब आप इसे अप्लाई कर लेंगे। तो अगर इचिंग नहीं हो रही तो मतलब आपको सूट कर रही है। वैसे इसके साइड इफ़ेक्ट कम ही होते हैं क्योंकि इसकी परसेंटेज कम होती है, तो ये मोस्टली जो है ना लोगों को सूट कर जाती है। लेकिन अगर नहीं करती तो प्लीज़ इसको कंटिन्यू मत कीजिएगा, इसको आप छोड़ सकते हैं, डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आपने इसको सिर्फ नाइट में लगाना है, डे में इसको बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना। और सन ब्लॉक जो है ना वो मस्ट है। स्टार्ट इससे लें, जब आपकी स्किन के ऊपर सूट कर जाए तो आप स्किन ए क्रीम की तरफ मूव कर जाइएगा। इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट कर सकते हैं। यही तक थी मेरी आज की वीडियो। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलेंगे जल्द ही नेक्स्ट किसी दूसरी वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।